चुनाव की दहलीज पर खड़े देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश में बारिश की फुहारों के बीच सियासी तपिश नेताओं के माथे पर पसीने ला रही है। चूंकि कुछ महीनों बाद ही चुनाव है, इसलिए सभी राजनीतिक पार्टियां जीत का पासा अपने पाले में गिराने के लिए चुनावी चौसर पर धर्म जाति की गोटियां बिछाने में जुटी हुई हैं। विकास, रोजगार, स्वास्थ्य, शिक्षा और सड़क के मुद्दे या तो अंतरिक्ष में जीरो ग्रेविटी में घूम रहे हैं या फिर पाताल में कहीं धंस गए हैं। खैर, ये तो मुद्दे हैं जिन पर चर्चा और आरोप प्रत्यारोप लगते रहेंगे, लेकिन असल बात यह है कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार में कैबिनेट विस्तार होने वाला है। इस विस्तार के जरिए बीजेपी कई निशाने लगाने वाली है। सियासी पंडितों की माने तो ये विस्तार रूठों को मनाने की कवायद है। तो चलिए देखिए इसी पर हमारी खास रिपोर्ट।
दिल्ली दरबार में उन्नीस अगस्त को चली साढ़े तीन घंटे की बैठक में बीजेपी ने यूपी में तीन सौ पचास सीटों का फॉर्मूला तैयार कर दिया, जिसमें एक फॉर्मूला योगी सरकार में कैबिनेट विस्तार का भी शामिल है। इस कैबिनेट विस्तार के जरिए बीजेपी विधानसभा चुनाव में अपनी जीत पक्की करने की पूरी कोशिश करेगी। पिछले काफी समय से बीजेपी के अंदर कलह और सरकार पर ठाकुरवाद का आरोप लग रहा है। ये वो आरोप है जिनसे उभरने के लिए बीजेपी को विस्तार से अच्छा मौका कोई दूसरा नहीं मिलेगा, जिसके लिए बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व ने अपनी मोहर लगा दी है। अब इस विस्तार में शामिल होने वाले चेहरों में जितिन प्रसाद, संजय निषाद, लक्ष्मीकांत वाजपेयी, विद्यासागर सोनकर और ए के शर्मा का नाम तेजी के साथ उछल रहा है। दूसरी तरफ चर्चा उन मंत्रियों की भी जमकर हो रही है जिनको हटाने के लिए संगठन के शीर्ष नेतृत्व की तरफ से फरमान जारी हो चुका है। इस फेरहिस्त में खादी एवं ग्रामोद्योग मंत्री चौधरी उदयभान सिंह, सहकारिता मंत्री मुकुट बिहारी वर्मा, दुग्ध विकास एवं पशुधन मंत्री लक्ष्मी नारायण चौधरी और लोक निर्माण राज्य मंत्री चंद्रिका प्रसाद उपाध्याय का नाम शामिल है। मोदी कैबिनेट विस्तार में जिस तरह से सत्तर साल और उससे ज्यादा उम्र के और कमजोर प्रदर्शन करने वाले मंत्रियों का इस्तीफा लिया गया था, माना जा रहा है कि योगी आदित्यनाथ भी उसी राह पर चलेंगे और शीर्ष नेतृत्व ने बाकायदा इस पर मोहर भी लगा दी है। सीएम योगी उम्र सीमा पार कर चुके और कमजोर प्रदर्शन करने वाले मंत्रियों को कैबिनेट से बाहर का रास्ता दिखाएंगे। फिलहाल योगी मंत्रिमंडल में छह मंत्री पद खाली हैं। अगर इन नेताओं की छुट्टी होती है तो दस नए मंत्रियों को शपथ ग्रहण का मौका मिल सकता है। योगी मंत्रिमंडल में अभी कुल तिरपन मंत्री हैं। इनमें तेईस कैबिनेट, नौ राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार और इक्कीस राज्य मंत्री हैं। कैबिनेट में साठ मंत्री बनाए जा सकते हैं। इस लिहाज से अभी भी सात चेहरों को शामिल करके बीजेपी सात निशाने साधने की कोशिश करेगी।
वहीं कांग्रेस ने योगी सरकार के संभावित कैबिनेट विस्तार को लेकर निशाना साधा है। कांग्रेस प्रवक्ता अशोक सिंह ने कहा कि योगी सरकार कितने भी विस्तार कर ले, लेकिन अब उनका जाना तय हो चुका है।
दरकती हुई जमीन, खोता हुआ विश्वास और बिखरता हुआ जनाधार को बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी संघर्ष कर रही है। अब तो सरकार की चली चला की बेला है। सरकार के पास नैतिकता के आधार पर तीन महीने बचते हैं। पौने पांच साल में योगी सरकार ने किया क्या है? महंगाई में नम, आप देखिएगा, अपराध में नंबर एक है, भ्रष्टाचार में नंबर एक है। तो सरकार के पास कहने के लिए कुछ नहीं है। आज उत्तर प्रदेश का किसान रो रहा है, जवाबदेही है कि नहीं है, जिम्मेदारी है कि नहीं है? और ये कौन देगा? तीन सौ से ज्यादा किसानों की शहादत हो गई है। क्या योगी और मोदी सरकार मंत्रिमंडल विस्तार करके क्या उन जख्मों को भर पाएगी? क्या वो चिराग वापस आ पाएंगे? तो यही बहुत सारे सवाल हैं। तो मैं इतना ही कह सकता हूं कि खोता हुआ जनाधार और बिखरता हुआ विश्वास को बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी अब चाहे वो मंत्रिमंडल का विस्तार करे, चाहे यात्रा निकाले, कुछ भी होने वाला नहीं है कि उत्तर प्रदेश की जनता ने मन बना लिया है कि योगी सरकार तुम्हें जाना होगा।
सियासी पंडित तो ये भी कयास लगा रहे हैं कि योगी सरकार का कैबिनेट विस्तार पूरी तरह से जातीय समीकरणों को तवज्जो देने वाला होगा। योगी सरकार में उप मुख्यमंत्री बनाए जाने की मांग करने वाले निषाद पार्टी के मुखिया संजय निषाद को सूबे में मंत्री बनाया जा सकता है। सी एम योगी के गढ़ यानी गोरखपुर और पूर्वी उत्तर प्रदेश में निषाद मतदाताओं की बड़ी संख्या है। संजय निषाद अपने बेटे और भाजपा सांसद प्रवीण निषाद के लिए मोदी कैबिनेट में जगह मांग रहे थे। सीट कंफर्म नहीं हुई। ऐसे में योगी सरकार में संजय निषाद की सीट का बर्थ सबसे पहले कंफर्म किया जा सकता है। वैसे तो छोटे दल बीजेपी के लिए ज्यादा घातक तो नहीं है, लेकिन राजनीति में कभी-कभी प्यादे भी सत्ता छीन लेते हैं। ठीक वैसे ही किसी भी दल या फिर नेता को हल्के में लेना खतरे से खाली नहीं होगा। इसलिए एन डी ए में शामिल रहे सुभाषपा के ओम प्रकाश राजभर की चुनावी रणनीति को फेल करने के लिए राजभर समाज से एक और मंत्री को मौका मिल सकता है, जो राजभर समाज को साधने के साथ ही ओम प्रकाश राजभर की रणनीति को मात दे सके। Output desk, prime T V.